इस वीडियो में हम आपके साथ स्टाड़ी करने जारें क्रिटिकल एंगल क्या होता है लाइट में क्रिटिकल एंगल अगर हम समझ जाएंगे तो उसके बाद नेक्स प्रोसेस जो आएगा वो टोटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन होगा तो पहले हम इस वीडियो में आपको बता क्रिजिक्स वाले टाग लाइन पर चले जाएगा वहां पर आपको वीडियो जाएंगे ठीक है यह क्लास 10 का भी जो टाग लाइन है उसके अंदर भी आपको मिल जाएंगे एनिवे हम शुरू करते हमने सारे टॉपिक्स पर वीडियो बनाया आप धून लेजेगा इसके बा एक रेरर मीडियम है जहां पर पार्टिकल्स दोर दोर है और ग्लास क्या है एक डेंसर मीडियम है जहां पर पार्टिकल्स पास पास है तो अगर हम केस उल्टा ले ले कि लाइट जो है वो डेंसर मीडियम से रेरर में जाए यानि ग्लास से एर में जाए या वाटर से एर मे जाए तब क्या होगा ठीक है तो उस case में ही हमको critical angle मिलता है तो इसकी जो सबसे first condition क्या है कि light must goes from denser to rear-end medium आएए इसको figure से समझते हैं तो ये मालेजे मेरा एक denser medium है और ये एक rear-end medium है ठीक है डेंसर medium में आप example ले सकते हैं और ये मालेजे एक और लाइट जो है यह आपकी normal होगी है चीक है m-n light जो है वो डेंसर medium से रहर नमें जाएगी लाइट यहाप incident करी में अब रेरर में जाएगी, अब ये किधर जाएगी, जब डेंसर से रेरर में जाती है, bends away from normal, यानि नॉर्मल से ये दूर हटीगी, तो यहाँ जितना भी incident angle है, उससे जाधा angle बनेगा, ये नॉर्मल है, तो नॉर्मल से ये दूर हटीगी, ये angle of refraction, तो मालीज अगर ये 30 डिग्री है, ये आपका 60 डिग्री होगा, या मालीज ए 45 डिग्री है, यानि इस angle से ये साथ होगा, क्योंकि ये डेंसर से रेरर में जा रहे है, ठीक है, रेरर और डेंसर मीडियम क्या होते हैं, इसके बारे में समझने के लिए, आप वीडियो दें दू ये कौनसी हो गई, incident ray और ये जो डे आपके निकलियें है, ये है refracted ray, इस तरीके से लाइट जब डेंसर से रेरर मीडियम में जाएगि, तो वो नौर्मल से दूर चली जाएगी और इस तरह से refract होगी, अगर हम इसी incidence angle को increase कर दये बढ़ा दिया मैंने इस incidence angle को हमने बढ़ा दिया ठीक है कोई theta angle पर और इतना बढ़ाया कि यह जो refracted रहे है यह 90 degree का angle बना ले normal से कितना angle बना ले? 90 degree का यानि इतना incidence angle हो जाए कि जो refracted रहे है वो 90 degree यानि boundary से जाए दोनो medium की boundary से जाए देखिए आपका यह boundary है आपकी incident रहे गए गळा ठीक है और जाए refracted रहे है वो इस boundary से चलिज़े है यानि इन दोनों के बीच में 90 degree का angle हो और यह आपकी क्या होगई? refracted ठीक है? और यह आपकी होगई incident रहे है तो तब ही यह जो angle of incidence होगा जिसके लिए refracted angle 90 degree हो जाए वो incidence angle जिसके लिए refracted angle 90 degree हो जाए वो incident angle को मतलब यह angle को हम critical angle का है ठीक है? that means the value of incidence angle for which the refracted angle becomes 90 degree or the value of incidence angle for which the refracted ray goes from the boundary of the two medium is termed as critical angle and one thing more light goes must go from denser to rarer medium तो वो incidence angle जिसके लिए refracted angle 90 degree हो जाए तो उस refracted ray को नहीं incidence angle को हम critical angle कहते है definition देखिए मैंने लिखी है angle of incidence in the denser medium वो angle of incidence आपका देखिए denser medium में बन रहा है angle of incidence in denser medium to which angle of refraction in rarer medium is 90 degree is called critical angle और इसको हम represent करते है IC से critical angle ठीक है अब इसी में आगे क्या है इसका refractive index के साथ dependence या mathematical अधिकली तो हमने पढ़ा refractive index is equal to sin i by sin r ठीक है तो अब यहां पर क्या होगा आपका light जो है वो glass से air में जारी है ठीक है glass से air में denser to rarer और incidence angle आपका कितना है IC critical angle और refractive angle आपका कितना है 90 clear और sin 90 की value होती है 1 sin 90 की value क्या होती है 1 it becomes glass to air is equal to sin of IC को मैं नी चे लिखते थे sin c that is critical angle clear अब अगर हम ultra case लें कि light goes from air to glass घ्यांदी जे बैस बात है तो यह हो जाएगा 1 upon sin c so this is the relationship between refractive index and critical angle okay that means if refractive index is more then critical angle is less जिसका refractive index ज्यादा उसका critical angle कम clear तो यहाँ पर हमने अभी आपको हर वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ इसमें मैं फिर बताती हूँ आपको generally यह case आपको observe कर रहा जाएगा विब्गयोर की case में ठीक और violet light का refractive index ज्यादा होता है ठीक है और red light का refractive index कम होता है less तो violet light का refractive index ज्यादा है ठीक तो critical angle कम हो जाएगा critical angle कम हो जाएगा critical angle is less clear तो इस तरीके से यहाँ पर अगर blue वाला है तो इसका critical angle कम है yellow light का critical angle इनका comparison किया जाए तो जाता है इसके इलावा जैसे glass का critical angle क्या होता है water का critical angle क्या होता है तो वो मैं आप और लिख देती हूँ आप learn कर लीजेगा critical angle for glass and for water यह आप note कर लीजे glass का critical angle आपका है 42 degree और water का है 49 degree इतना काफी है critical angle ने ठीक है नाव वन दिंग ओर मैं चीज़ और लिख दे रही हूँ factors affecting critical angle कौन कौन से factors हैं जिस पर critical angle depend करता है पहला factor है refractive index फिक कलर और the wavelength of the light and temperature और अब देखते हैंगे किस तरह से depend करता है refractive index अगर बढ़ जाता है ठीक है जादा होता है तो critical angle कम होता है तो यह inversely proportional है and if more is the critical angle less is the refractive index ठीक है जितना जादा refractive index critical angle उतना ही कम इन्वर्सली और जिसकी wavelength जादा यह directly है उसका critical angle जादा जिस और color और wavelength मैं लिखते हो लिखा जैसे विपगे हो रहे है वेवलेंद इधर बढ़ती है इसकी 4000 टैनोमीटर्स तक होती इसकी 7000 होती खीक है तो वेवलेंद इधर बढ़ लगे है तो जितनी जादा wavelength उतना जादा critical angle more is the wavelength of the light more is the critical angle color के साब से देख सकते हैं कि blue color जो है इसका critical angle का मैं येलो color का इससे जादा है orange color का blue color से जादा है red color का critical angle blue से जादा है तो as we proceed in the whip critical angle goes on increasing it is directly proportional to critical angle जैसे जैसे wavelength बढ़ेगी वैसे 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 critical angle बढ़ेगा किसी medium का temperature अगर हम बढ़ा देते हैं किसी medium का temperature बढ़ाते हैं तो critical angle बढ़ता है कि आगर temperature हम increase करते हैं तो critical angle बढ़ेगा तो यह नहीं हर चीज से directly proportional है लेकि refractive index के inversely proportional है यह नहीं refractive index अगर घटा तो critical angle बढ़ा चीक है इसके बाद मैंने यह formula लिग दिया इसको अच्छे सायाद कर ली जिगा refractive index is equal to reciprocal of the critical angle, refractive index is equal to 1 upon critical angle. Thank you.